Hello everyone, I welcome to all. This is Ajay and now you're watching JKSSB online tutorial. So आज के इस लेक्चर में हम लोग food chain and food web का एक टॉपिक था उसको पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट बता देता हूँ जिसके बाद हम इसको बहुत ईजिली समझ पाएंगे। ये पार्ट है आपके इकोलॉजी का। अब इकोलॉजी क्या होती है, जैसे आपका एनवायरनमेंट science के बारे में आप जितने भी पोल्यूशन वगैरह पढ़ते हो, इकोलॉजी क्या होती है इसमें आप सीधा मैं बोल देता हूँ। इकोलॉजी क्या होती है, is the study is the study of relationship is the study of relationship between biotic and abiotic and biotic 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 and biotic. इसमें क्या होता है, बायोटिक का रिलेशनशिप एबायोटिक से और बायोटिक का बायोटिक से। जैसे आपको पता है कि जो आपके कार्बन डाइऑक्साइड है इसको यूज़ करते हैं प्लांट्स, ये इकोसिस्टम का पार्ट है। तो ये क्या बना, ये एबायोटिक था, ये बायोटिक, दोनों का रिलेशन बता रहा है। इसके बाद इस प्लांट्स को खाया ग्रास होपर्स ने, ये लिविंग ये लिविंग, दोनों किसका रिलेशन बना, बायोटिक बायोटिक। तो इस तरह का जो इकोसिस्टम होता है, इको का मतलब इकोसिस्टम होता है, इसकी स्टडी को हम लोग क्या बोलते हैं, इकोलॉजी। ठीक है, इकोलॉजी। तो relationship between biotic and abiotic या बायोटिक बायोटिक के बीच का जो रिलेशन बताता है उस स्टडी को हम क्या बोलते हैं, इकोलॉजी बोलते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है कि इकोलॉजी वर्ड किसने दिया था, इकोलॉजी वर्ड किसने दिया था, पहली बार इकोलॉजी वर्ड किसने दिया था। और उसके बाद क्वेश्चन आता है कि फादर ऑफ इकोलॉजी किसको बोला जाता है, फादर ऑफ इकोलॉजी किसको बोला जाता है, तो वो है हमारे ओडम। ओडम क्वेश्चन पूछा जाता है। और जो इकोलॉजी टर्म दी थी, टर्म्स जो कॉइंट की थी, वो किसने की थी, वो की थी, मैंने कल भी आपको लिखवाया था लास्ट किसी क्लास में, टेंसले ने। किसने की थी, टेंसले ने। तो ये याद रखना, ये क्वेश्चन, ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाँ, आप लोग इंडिया के बारे में पढ़ रहे हो तो इंडियन इकोलॉजी फादर किस, फादर किसको बोला जाता है, इंडियन इकोलॉजी फादर, तो ये बोला जाता है आपका रामदेव को। ये बाबा रामदेव नहीं है, ठीक है, ये दूसरे वाले बाबा रामदेव नहीं है, ये रामदेव मिश्रा है।
ठीक है, ये बाबा रामदेव नहीं है, ये रामदेव मिश्रा है। तो ये थे हमारे बेसिक बेसिक थोड़े से कॉन्सेप्ट। इकोलॉजी में हम पढ़ते हैं relationship between living and non living या लिविंग लिविंग का, जिसको बायोटिक एबायोटिक, बायोटिक बायोटिक बोल सकते हो। आपको पता ही है कि बायोटिक का मतलब लिविंग, एबायोटिक का मतलब नॉन लिविंग। उसके बाद इकोलॉजी जो टर्म दी थी वो किसने दी थी? टेंसले ने दी थी। फादर ऑफ इकोलॉजी किसको बोला जाता है? ओडम को बोला जाता है। इंडियन इकोलॉजी के फादर किसको बोला जाता है? रामदेव मिश्रा को बोला जाता है। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं इसके स्टडी लेवल ऑफ इकोलॉजी क्या क्या होती है। स्टडी लेवल ऑफ, इसको स्टडी लेवल करना, स्टडी लेवल ऑफ इकोलॉजी। सबसे पहले क्या आता है, धीरे धीरे कैसे लेवल बढ़ता है चीज़ों का। इसमें सबसे जो बेसिक छोटा यूनिट होता है वो होता है पॉपुलेशन। पॉपुलेशन सबसे छोटा क्या होता है? पॉपुलेशन। फिर आती है कम्युनिटी, देन उसके बाद आता है आपका इकोसिस्टम, देन आता है इकोसिस्टम, देन इसके बाद आगे नेक्स्ट बताऊंगा। चलिए पॉपुलेशन क्या होता है? पॉपुलेशन होता है number of member, number of members in a species, in a species. जितने भी स्पीसीज होते हैं उसमें नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं, मतलब पॉपुलेशन बेसिकली सेम चीज़ में देखी जाती है। जैसे अगर आप मेल की पॉपुलेशन तो मेल की देखोगे, फीमेल तो फीमेल की देखोगे, और अगर आप टोटल देख रहे हो तो टोटल इंसान की पॉपुलेशन तो मेल फीमेल को टोटल करोगे, उसमें आप कुत्ते बिल्लियाँ वगैरह ऐड नहीं करोगे। अगर आप डॉग की देखो तो डॉग की देखो, मतलब एक स्पीसीज की कितने मेंबर्स हैं उसको बोला जाता है पॉपुलेशन। अगर हम कम्युनिटी की बात करें, कम्युनिटी को तो आप बोलते हो group of different, different species, ठीक है। तो मतलब अलग अलग स्पीसीज के ग्रुप सबको कंबाइन करो, उसको बोला जाएगा कम्युनिटी। पॉपुलेशन क्या होता है? एक ही प्रजाति के टोटल मेंबर को बोला जाता है, और अलग अलग प्रजातियों को मिला दो तो उसको बोला जाएगा, उसके ग्रुप को बोला जाएगा कम्युनिटी। और इकोसिस्टम क्या होता है? इकोसिस्टम होता है community plus abiotic component, abiotic component. मतलब ये सारे लिविंग हो गए और ये नॉन लिविंग हो गए। ऐसे बोल सकते हैं बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट को इकोसिस्टम बोला जाता है। मैंने आपको बताया भी था, interaction between living and non living thing को ही इकोसिस्टम बोला जाता है, और जिसके साथ भी हम इंटरेक्ट करते हैं डायरेक्टली वो सारे क्या होते हैं, इकोसिस्टम का पार्ट होता है, ठीक है। तो ये होता है इकोसिस्टम बोला जाता है कम्युनिटी एंड एबायोटिक कंपोनेंट को। पॉपुलेशन किसको बोला जाता है, क्लियर होगी बात। कम्युनिटी किसको बोला जाता है ये भी मैंने बता दिया। इकोसिस्टम क्या होता है ये भी मैंने बता दिया। चलिए नेक्स्ट छोटा सा एक डेफिनेशन और लिख लीजिए, क्योंकि छोटी छोटी डेफिनेशन पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट लिखिए आप, बायोम, उसके बाद लिखिए बायोस्फीयर, उसके बाद लिखिए इतना ही है, ठीक है। इस डेफिनेशन के बाद फिर मैं इसके क्वेश्चन बताता हूँ कैसे पूछे जाते हैं। चलिए, बायोम क्या होता है? बायोम होता है आपका group of same type of ecosystem. क्या होता है? Group of same type of ecosystem, मतलब कोई भी एक इकोसिस्टम, और इकोसिस्टम मैं आपको समझा चुका हूँ, तो एक टाइप के इकोसिस्टम को अगर मैं ग्रुप में इन्वॉल्व करूँ, एक ग्रुप बनाऊँ, उसको बोला जाएगा बायोम, उसको बोला जाएगा बायोम। और बायोम के बाद बोला जाता है बायोस्फीयर। किसको बोला जाता है? ये बोला जाता है group of, group of biome को। अलग अलग टाइप के इकोसिस्टम को अगर हम मिक्स कर लें तो उसको बोला जाएगा बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या होता है? यहाँ पे भी लाइफ पॉसिबल है। Bio means life, sphere mean की सतह, जगह, तो जहाँ पे भी लाइफ पॉसिबल है उसको बोला जाता है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर तो ग्रुप ऑफ बायोम को क्या बोला जाता है? बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या, बायोम क्या होता है? Group of same type of ecosystem, एक टाइप के इकोसिस्टम का ग्रुप बन जाए उसको बोला जाता है बायोम। क्वेश्चन क्या आता है एग्जाम में, देखिए, बोला जाता है स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ इकोसिस्टम या इकोलॉजी। इकोलॉजी तो स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होता है इकोलॉजी का? वो होता है सबसे छोटा, मैंने बताया था कहाँ से स्टार्ट होता है, पॉपुलेशन से। कहाँ से होता है? पॉपुलेशन से। उसके बाद आपको बोला जाएगा complete basic unit, complete basic unit of ecology क्या होता है? वो होगा आपका इकोसिस्टम। क्या होगा वो आपका इकोसिस्टम। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है, और इकोसिस्टम आपके सिलेबस में है, तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इकोलॉजी का सबसे छोटा यूनिट क्या होता है? सबसे छोटी इकाई पॉपुलेशन, और कंप्लीट बेसिक यूनिट कौन सा होता है? वो होता है आपका इकोसिस्टम, ठीक है, इकोसिस्टम। और आपको पूछा जाए largest, largest unit of ecology क्या होता है? वो होता है आपका बायोस्फीयर। बायोस्फीयर या बायोस्फीयर रिजर्व भी बोला जा सकता है। तो ये छोटे छोटे तीन पॉइंट बताए। अब हम बढ़ते हैं मेन आपका फूड चेन और फूड वेब की तरफ, जिसमें हम पढ़ेंगे ट्रॉफिक लेवल क्या क्या होते हैं, ठीक है। तो चलिए इस पॉइंट को सीखने की कोशिश करते हैं जो आपका important topic है। चलिए गाइज, ये चलिए अब ये मेन पॉइंट ये है ट्रॉफिक लेवल क्या होते हैं। इसी के अंदर अब हम फूड चेन और फूड वेब पढ़ने की कोशिश करेंगे अच्छे तरीके से। ट्रॉफिक लेवल क्या होता है, सबसे पहले देखिए ट्रॉफिक लेवल। तो ट्रॉफिक लेवल किसको बोला जाता है? एक इकोसिस्टम में जब एक ऑर्गेनिज्म दूसरे के लिए खाना बनता है उसको बोला जाता है ट्रॉफिक लेवल। ट्रॉफिक लेवल किसको बोला जाता है? जब एक चीज़ जब दूसरे का खाना बन जाता है, मतलब दूसरी चीज़ पहली को खा देती है, उसको बोला जाता है ट्रॉफिक लेवल। या और में आप बोल सकते हो, और में आप बोल सकते हो एक ऐसा लेवल जिसके अंदर एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, जिसके अंदर एनर्जी ट्रांसफ़र होती है एक लेवल से दूसरे लेवल तक, उसको बोला जाता है ट्रॉपिक लेवल। ट्रॉपिक लेवल क्या होता है? जब एक लेवल से दूसरे लेवल तक एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, जब एक चीज़ दूसरी को खाएगी तो वहाँ से एनर्जी मिलेगी उसको, ठीक है, वहाँ से एनर्जी मिलेगी उसको, उसको बोला जाता है ट्रॉपिक लेवल। ये दोनों डेफिनेशन में कोई भी आप समझ सकते हो। लेकिन 1942 में, 1942 में लिंडमैन ने हमें बताया कि only 10% energy transfer in each level, मतलब जितने भी लेवल पे एनर्जी ट्रांसफर होगी खाली 10%। मान लीजिए आपका ग्रास होपर था, इसको खाया आपने, आपके लिजार्ड ने, तो अगर इसके पास 100 यूनिट एनर्जी थी तो इसके पास सिर्फ 10% पहुंचेगी। इसका 10% कितना होता है? 10, मतलब 10 यूनिट एनर्जी इसके पास पहुंची। मान लीजिए इसको किसी ने खा लिया आगे, ठीक है, लिजार्ड को किसी ने खा लिया, मान लीजिए, मान लीजिए आपके स्नेक ने खा लिया, इसके पास फिर आगे कितनी ट्रांसफर होगी? एक लेवल से दूसरे लेवल 10%, इसका 10% सिर्फ एक यूनिट एनर्जी ट्रांसफर होगी। मान लीजिए इस स्नेक को भी किसी ने खा दिया, मान लीजिए पीकॉक ने खा दिया या ईगल ने खा दिया, तो 10%, इसका 10% मतलब 0.1 यूनिट, तो कितनी एनर्जी कम होगी यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए। तो लिंडमैन ने हमें बताया कि सिर्फ 10% एनर्जी ही ट्रांसफ़र होती है एक लेवल से दूसरे लेवल तक। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ट्रॉपिक लेवल क्या होता है? जब एक ऑर्गेनिज्म दूसरे का खाना बनता है उसको बोला जाता है ट्रॉपिक लेवल। ये ऐसे बोल सकते हो, जब एनर्जी एक लेवल से दूसरे लेवल पर ट्रांसफ़र होती है उसको बोला जाता है, उसको बोला जाता है ट्रॉपिक लेवल, और सिर्फ 10% एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। ये भी दिमाग में रखना, ठीक है, ये भी दिमाग में रखना। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये मैंने पहले ही लिख दिया था पॉइंट, बेसिकली मैंने पहले क्लास बना रहा था, लेकिन ये यहाँ पे वीडियो थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी, इसलिए मैंने इसको मिटाया नहीं, यहीं पे आपको एक्सप्लेन करके बता दिया। चलिए मैं नेक्स्ट साथ साथ लिखता जाता हूँ अभी। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो आपका प्राइमरी लेवल क्या होता है, सबसे पहला level, primary level of, primary level of trophic level, जो आपके ट्रॉपिक लेवल होते हैं, ट्रॉपिक लेवल, उसमें सबसे पहला स्टेज कौन सा होता है? तो गाइज उसका आंसर है आपका, उसका आंसर आपका प्लांट्स, क्योंकि सबसे पहले प्लांट्स खाए जाते हैं, प्लांट्स, क्योंकि प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं। ये क्या होते हैं सारे, ये ये प्रोड्यूसर होते हैं, ये मैं आपको इकोसिस्टम में पढ़ा चुका हूँ। प्रोड्यूसर होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं और इसको खाते हैं कंज्यूमर्स। तो प्रोड्यूसर आपका सबसे पहली स्टेज होती है, आपकी प्राइमरी स्टेज होती है ट्रॉफिक लेवल की। देखिए एनर्जी कैसे ट्रांसफर होती है, एनर्जी कैसे ट्रांसफर होती है, चलिए एक बार स्लाइड लेता हूँ। चलिए ऐसे होती है, जैसे सबसे पहला लेवल होगा ऐसे, ये आपका सबसे पहला लेवल था, इस लेवल वन बोलेंगे। यहाँ पे जितने भी आपके प्रोड्यूसर्स हैं, जैसे आपके प्लांट्स वगैरह हैं जितने भी, वो यहाँ पे आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये स्ट्रक्चर बनता है, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर बनता है, ये ऐसे एनर्जी ट्रांसफर होती जाती है। पहले लेवल से लेवल टू पे पास एनर्जी पहुंची। जैसे आपके प्लांट्स को कितने कौन खाएगा, हर्बीवोर्स खाएंगे, ठीक है। फिर इसको कौन खाएगा, इसको कार्निवोर्स खाएंगे, और कुछ कार्निवोर्स को भी कार्निवोर्स खाएंगे, और इसके बाद इसको कौन खाएगा, इसको खाएगा ओमनीवोर्स। देखिए लेवल फोर तक एनर्जी ट्रांसफर हुई। मैं बोलता हूँ कि इसके पास से एक हज़ार यूनिट एनर्जी, बताइए लेवल टू के पास कितनी होगी, तो आपको पता है दस परसेंट एनर्जी ट्रांसफर हुई होगी यहाँ से यहाँ तक, तो इसका दस परसेंट कितना हुआ, हंड्रेड। अब यहाँ से कितनी ट्रांसफर, इसका दस परसेंट दस, और यहाँ पे कितनी ट्रांसफर हुई, एक। तो इसके मैक्सिमम चार ही लेवल होते हैं, एक पांचवा लेवल भी होता है डीकम्पोजर, लेकिन मैक्सिमम इन जनरल देखेंगे तो चार ही लेवल होते हैं ट्रॉफिक लेवल के, क्योंकि इसके बाद एनर्जी खत्म होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, एनर्जी खत्म होना स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह से आप लोग ट्रॉफिक लेवल को रिप्रेजेंट करते हो। इसका सबसे प्राइमरी स्टेज क्या होता है आपका, प्रोड्यूसर, या जिसको बोलते हैं प्लांट्स, प्रोड्यूसर या इसको बोलते हैं प्लांट्स। और ये आपका UPSC दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन पूछा गया था, दो हज़ार उन्नीस में ये क्वेश्चन पूछा भी गया था। अब इसको रिप्रेजेंट करने के दो तरीके होते हैं, ट्रॉफिक लेवल को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके होते हैं। चलिए लिख लीजिए फर्स्ट वन, ठीक है, जो ट्रॉफिक लेवल है एनर्जी, या आप बोल सकते हो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के दो मेथड होते हैं। एक तो आप इसको रिप्रेजेंट करते हो इन सीरीज में, किसमें, इन सीरीज मतलब एक लाइन में, एक के बाद दूसरे ऐसे। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं फूड चेन, इसको हम बोलते हैं फूड चेन। लेकिन अगर हम इसको एक डायग्राम से बताएं, एक डायग्राम बना के बताएं, इस तरीके से एक डायग्राम बना के बताएं, तो उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है, उसको बोला जाता है पिरामिड। क्या बोला जाता है, पिरामिड। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, बोलेगा एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन अगर हम सीरीज में रिप्रेजेंट करेंगे तो उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है फूड चेन। यही आपके सिलेबस में टॉपिक है ना, फूड चेन। और अगर वो एक डायग्राम की फॉर्म में हम रिप्रेजेंट करेंगे तो उसको क्या बोला जाएगा, उसको बोला जाएगा पिरामिड। तो आई होप यहाँ तक समझ आ चुकी होगी ट्रॉपिक लेवल क्या होते हैं। जब एक से एक ऑर्गेनिज्म दूसरे का खाना बनते हैं उसको बोलते हैं ट्रॉपिक लेवल। यहाँ से बोल सकते हो जब एक लेवल से दूसरे लेवल तक एनर्जी ट्रांसफर होती है उसको बोलते हैं ट्रॉपिक लेवल।
लिंडमैन ने हमें बताया सिर्फ दस परसेंट एनर्जी ट्रांसफर होती है। फिर मैंने बताया कि सबसे प्राइमरी स्टेज कौन सी होती है इसकी एनर्जी ट्रांसफर होने की, वो होती है प्रोड्यूसर या प्लांट्स बोल सकते हो आप, ठीक है। और एनर्जी ट्रांसफर को दो ट्रांसफॉर्मेशन को दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक सीरीज में एक डायग्राम में। सीरीज में रिप्रेजेंट करेंगे तो फूड चेन बोला जाएगा, अगर डायग्राम में करेंगे तो पिरामिड बोला जाएगा। हालांकि ये आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे बोलते हैं in energy transformation represent in the form of series, then it is called, इसको बोला जाएगा फूड चेन। क्या बोला जाएगा? फूड चेन। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं फूड चेन के बारे में, जो कि आपके सिलेबस में लिखा हुआ टॉपिक है फूड चेन। इससे पहले मैंने आपको काफ़ी बेसिक बता दिया। चलिए देखिए फूड चेन होता क्या है, ठीक है। फूड चेन क्या होता है? फूड चेन बेसिकली क्या होता है, जब एक चीज़ दूसरी चीज़ को खाती है, दूसरी तीसरी खाती है, उसमें एनर्जी ट्रांसफर होती है। मैं आपको पहले ही बता दी, एक चेन बनती है। ऐसे बोल सकते हो, a food chain, a food chain is a sequence of population, साथ साथ लिखते जा सकते हैं आप। A food chain is a sequence of food population और organism of of an ecosystem. एक इकोसिस्टम का जो फूड चेन क्या होता है, एक सीक्वेंस होता है पॉपुलेशन और ऑर्गेनिज्म के इकोसिस्टम के अंदर, जिसके द्वारा क्या होता है, which the food and its contained energy passes with each member becoming the food of a later member of the sequence. मतलब जब पहले वाला मेंबर दूसरे वाले के लिए क्या बनता है, खाना बनता है। मैंने ट्रॉपिक लेवल में यही तो बताया, ये एनर्जी ट्रांसफर फूड चेन है, ये दो तरीके से होता है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, जब एक से दूसरी जगह एनर्जी ट्रांसफर होती है उसको बोला जाता है फूड चेन। तो यही बेसिक में लिखा लिखना लिख लो, नहीं तो अपनी लैंग्वेज में लिख लो इसको। इसके करेक्टरिस्टिक्स क्या होते क्या क्या होते हैं, ये जनरली किसमें होता है, स्टेट स्ट्रेट लाइन में होता है। तो मैंने बोला सीक्वेंस में ऐसा सीरीज में होता है। अगर इसको इस तरीके से मेंशन करोगे ये आपका पिरामिड बन जाएगा, ठीक है, pyramid. Number of trophic level तीन से छः तक हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम तीन चार तक खत्म हो जाता है। जो फूड चेन है वो मेन किसकी वजह से सस्टेन रहता है, वो प्रोड्यूसर और डिकम्पोजर। अगर प्रोड्यूसर नहीं होंगे तो कोई भी फूड चेन स्टार्ट नहीं होगा, डिकम्पोजर नहीं होंगे, डिकम्पोजर नहीं होंगे तो मैंने आपको डिकम्पोजर में बताया था कि आपकी पूरी अर्थ में क्या होगा, डेड बॉडी डेड बॉडी पड़ी रह जाएंगी। वो अगर बॉडी मिट्टी की मिट्टी की तरह बन के मिट्टी में नहीं मिलेंगी तो क्या होगा, अर्थ पे लाइफ पॉसिबल नहीं बचेगी, बैक्टीरिया ही बैक्टीरिया हो जाएंगे आपकी, ठीक है। तो ये है इसके मेन मेन कैरेक्टरिस्टिक्स। अब हम मेन पॉइंट पे चलते हैं कि फूड चेन कितने टाइप का होता है। आई होप ये थोड़ा सा पॉइंट आपको क्लियर होगा, इसमें कुछ खास है नहीं, ये थ्योरेटिकल पोर्शन है जिसमें आपको मेन समझाना होता है वो फूड चेन और फूड वेब क्या होता है। तो फूड चेन मैंने आपको समझा दिया, जब एक जगह से एनर्जी ट्रांसफर होती है और फूड चेन को जब एक जगह कनेक्ट कर देते हो सबको, वो फूड वेब बन जाता है। इसकी एग्जाम्पल मैं अभी लिख भी देता हूँ, जैसे एक एग्जाम्पल लिख लो आप। सबसे पहले क्या होता है, चलिए इसकी एक छोटी सी एग्जाम्पल लिखते हैं।
चलिए सबसे पहले कौन होता है, सबसे पहले आता है आपका प्रोड्यूसर, इसको बोलते हैं ट्रॉपिक लेवल वन, लिखते जाना ये ट्रॉपिक लेवल वन। जितने भी आपके प्रोड्यूसर हैं इसको खाते हैं आपके हर्बीवोरस। ये है आपका ट्रॉपिक लेवल टू। एग्जाम्पल भी साथ साथ लिखते जाओ, जैसे प्रोड्यूसर कौन होते हैं आपके प्लांट्स, इसको खाते हैं हर्बीवोर्स, मतलब जितने भी आपके इंसेक्ट्स होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है। इसके बाद इसको खाते हैं कार्निवोर्स, कौन खाता है कहा, ये ट्रॉपिक लेवल थ्री। इसके बाद इसको खाते हैं सेकेंडरी कार्निवोर्स, ये आपके ट्रॉपिक लेवल फोर होते हैं, trophic level four, trophic level four, ठीक है। और इसके बाद आपका कौन खाता है, इसको खाता है आपका, इसको खाएगा आपका टॉप कार्निवोरस। ये हो गया आपका ट्रॉपिक लेवल पाँच, लेवल पाँच, और ये डिकम्पोज होकर ख़त्म हो जाएगा। ऐसे ही एक आपका सीक्वेंस चलता रहेगा। जैसे इंसेक्ट्स को कौन खाएगा, जैसे आपका फ्रॉग खाएगा, फ्रॉग को कौन खाएगा, स्नेक खाएगा, और इसके ऊपर स्नेक को कौन खाएगा आपका, स्नेक को आपका हॉक या ईगल बोल सकते हो, ईगल खाएगी या हॉक खाएगा, ठीक है। ये टॉप कार्निवोर्स हो गई। इसके बाद जैसे इसी को खाने वाला कौन भी हो सकता था, स्नेक को खाने वाला, जैसे आपको स्नेक को कौन खा जाता है, स्नेक को, स्नेक को कौन खाता है आपका, स्नेक को पीकॉक खा जाता है ना, पीकॉक, और पीकॉक वगैरह को लाइन वगैरह भी खा देते हैं, ठीक है। टॉप कार्निवोर्स के ऊपर कुछ नहीं होता। और टॉप कार्निवोर को क्या क्या बोला जाता है ये मैं आपको बताता हूँ, देखो लिख लो इसको। सबसे पहले मैं एक छोटा सा सीक्वेंस लगाता हूँ, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ तक क्लियर है सबको। फूड चेन क्या होती है ये मैंने बता दिया, छोटे छोटे कैरेक्टरिस्टिक्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं है, बाकी थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। तो इस तरीके से एक सीक्वेंस बनती है, यही यही फूड चेन होता है, इसी को फूड चेन बोला जाता है, ठीक है। फूड चेन किस प्रकार का होता है वो हम अभी आगे पढ़ने वाले हैं, कितने प्रकार का होता है। अब एक छोटा सा पॉइंट लिख लीजिए, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। ये मैं पॉइंट आपको बताता हूँ, देखो लिखो। सबसे पहले जो अपने पिरामिड पढ़ने हैं, पिरामिड बाकी आपके सिलेबस में है नहीं है बेसिकली। सबसे पहले ट्रॉपिक लेवल कैसे होते हैं, सबसे पहले आते हैं ऑटोट्रॉफ्स। तो ऑटोट्रॉफ्स मैंने आपको बताया था उसमें, किसमें, जब आपको न्यूट्रिशन बताता है, जो अपना खाना खुद बनाते हैं ऑटोट्रॉफ्स, जैसे आपके ग्रीन प्लांट्स, जैसे आपके ग्रीन प्लांट्स, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ये कौन सा, इसको क्या बोला जाता है, इसको प्रोड्यूसर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, प्रोड्यूसर। उसके बाद आएंगे आपके कि कौन से, ईटोट्रॉफ्स, कौन से आएंगे, ईटोट्रॉफ्स। जैसे आपका आ गया हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स, इसको बोला जाएगा प्राइमरी, इसको बोला जाएगा प्राइमरी कंज्यूमर्स। ये कौन से कंज्यूमर्स होते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर्स। इसके बाद फिर से आएगा ईटोट्रॉफ्स कार्निवोर्स, कार्निवोर्स, इसको बोला जाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर्स। ठीक है, ये वर्ड आते हैं एग्जाम में, सेकेंडरी कौन सा, ये कार्निवोर्स कौन से होते हैं। उसके बाद फिर से आएगा हेटेरोट्रॉफ्स कार्निवोर्स, क्योंकि कार्निवोर्स को कार्निवोर्स खा रहा है, जैसे फ्रॉग को स्नेक खा रहा था से, इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है टर्शरी, इसको बोला जाता है टर्शरी कंज्यूमर्स। ठीक है, लास्ट क्लास में मैंने इकोसिस्टम में आपको बता दिया था शॉर्टकट में कि इन सबको टॉप कार्निवोर्स बोला जाता है, कार्निवोर्स को कार्निवोर्स खाएगा। इसके बाद आता है हीटरोट्रॉप्स, ये सेम लिखते जाना, हीटरोट्रॉप्स, हीटरोट्रॉप्स या टॉप कार्निवोर्स, ये होता है लास्ट वाले जिसको फिर कोई नहीं खाता है। और इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है क्वाटरनरी, क्वाटरनरी कंज्यूमर्स। ये वर्ड पेपर में कभी-कभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, टॉप कार्निवोर्स का दूसरा नाम क्या होता है, क्वाटरनरी कंज्यूमर्स। कार्निवोर्स जो कार्निवोर्स को खाते हैं उसको क्या बोलते हैं, टर्शरी। और कार्निवोर्स जो हर्बीवोर्स को खाते हैं उसको बोलते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर्स। और हर्बीवोर्स जो प्लांट्स को खाते हैं उसको बोलते हैं कंज्यूमर। कंज्यूमर मतलब दूसरी चीज़ों को खाता है। ठीक है, तो ये भी नाम आप याद रख सकते हो। चलिए अब हम बढ़ते हैं टाइप ऑफ फूड चेन के ऊपर। ठीक है, चेन क्या होता है, तो चेन तो आप समझ सकते हो, जब एक से एक जुड़ी होती चीज़ें उसको बोलते हैं चेन। और फूड मतलब एक दूसरे के खाने की चेन, खाने की चेन। तो ये बेसिकली एनवायरनमेंट में दो तरह का फूड चेन होता है, दो तरह का फूड चेन होता है। एक होता है, एक होता है grazing food chain, grazing food chain, और एक होता है आपका detritus, detritus food chain, food chain. ठीक है, डेट्रिटस फूड चेन। तो ये दो तरह का फूड चेन होता है। तो यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कि फूड चेन इसमें क्या होता है और इसमें क्या होता है, ग्रेजिंग में क्या होता है और डेट्रिटस में क्या होता है। तो दोनों में क्वेश्चन पूछा जाता है। मैं पहले इसके डेफिनेशन के साथ साथ आपको एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको फूड चेन भी अच्छे से समझ आ जाए और पता चल जाए कि ग्रेजिंग कौन सा होता है और डेट्रिटस कौन सा होता है। सो, चलिए पहले मैं बताता हूँ आपको ग्रेजिंग के बारे में। तो ग्रेजिंग कौन सा होता है? ग्रेजिंग होता है वो वाले ऑर्गेनिज्म, वो वाले ऑर्गेनिज्म जो कि अपना खाना कहाँ से स्टार्ट करते हैं, which start, which start फूड चेन, जिसकी फूड चेन कहाँ से स्टार्ट होती है, फ्रॉम ग्रीन प्लांट से। कहाँ से? ग्रीन प्लांट से, फ्रॉम ग्रीन, ग्रीन प्लांट से एज देयर फूड। जब वो अपने खाने के लिए सबसे पहली स्टेज कौन, कौन सी होती है, ऑर्गेनिज्म कहाँ से स्टार्ट करते हैं, वो करते हैं आपके ग्रीन प्लांट से। मतलब सबसे पहले ग्रीन प्लांट्स होते हैं जो कि खाना तो अपने आप बनाते हैं, फिर उसके बाद इकोसिस्टम आपका स्टार्ट होता है फूड चेन में। फूड चेन में सबसे पहले प्लांट्स जिसका बेसिक होगा, जो प्लांट्स को सबसे पहले खाएंगे वहाँ से स्टार्ट होगा, तो उसको बोला जाएगा कौन सा ये फूड चेन है, ये ग्रेजिंग फूड चेन है। और इसको बोला जाता है डेट्रिटस को बोला जाता है ऑर्गेनिज्म। ये वो ऑर्गेनिज्म होते हैं used dead organism, dead organism या substances as their food, as their food. तो डेट्रिटस फूड चेन वो फूड चेन होती है जिसका सबसे पहली जो प्राइमरी स्टेज होती है, जब वो फूड चेन स्टार्ट होती है, वो कहाँ से होती है, वो ऑर्गेनिज्म जब किसी डेड ऑर्गेनिज्म को खाते हैं, वो ऑर्गेनिज्म जब किसी डेड ऑर्गेनिज्म को खाते हैं उसको बोला जाता है डेट्रिटस फूड चेन। और ग्रेजिंग कौन सी होती है, जब एक लिविंग से ही स्टार्ट होता है, जब वो प्लांट से स्टार्ट करती है। ऑर्गेनिज्म जो प्लांट से सबसे पहली प्राइमरी स्टेज होती है प्लांट से स्टार्ट करती है। चलिए ये मैं आपको पहले भी वैसे एक्सप्लेन कर चुका हूँ, मैं इसकी एग्जांपल लेता हूँ फिर आपको समझ आ जाएगा। देखिए सबसे पहले तो इसमें आपको बोलेगा कि इसमें इसका फर्स्ट लेवल कौन सा होता है, सबसे पहला लेवल कौन सा होता है फूड चेन में, वो उसका आंसर होगा प्लांट्स। आपको पता है सबसे पहले प्लांट से ही स्टार्ट करते हैं अपनी चेन। और इसका जो लास्ट लेवल होगा गाइस, जो लास्ट लेवल होगा वो कौन सा होगा, वो होगा टॉप कार्निवोर्स, जिसको अब कोई नहीं खा सकता, जैसे लॉइन वगैरह हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट लेवल प्लांट्स, प्लांट्स को ही क्या बोला जाता है इसके फर्स्ट लेवल में, जैसे आप बोल सकते हो इसका पहला होगा आपका हर्बीवोरस, ठीक है, हर्बीवोरस। तो बेसिकली सबसे पहले तो यही से स्टार्ट होता है, ये जब खाते हैं किसको, प्लांट्स को। तो आंसर में ये भी हो सकता है हर्बीवोर्स, इसका सबसे पहला लेवल होगा हर्बीवोर्स, क्योंकि हर्बीवोर्स ही कहाँ से खाएंगे, वो फूड चेन कहाँ से स्टार्ट करेंगे, ग्रीन प्लांट से। तो बेसिकली इसका आंसर ये होगा कि हर्बीवोर्स से स्टार्ट करते हैं, हर्बीवोर्स से स्टार्ट करते हैं, और इसका लास्ट लेवल होता है टॉप कार्निवोर्स तक का, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले आप लिख लीजिए, मैं नेक्स्ट स्लाइड पर समझाता हूँ आपको, इसकी एग्जांपल से समझ आएगा दोनों में फ़र्क क्या है मेन। देखिए जैसे सबसे पहले क्या होगा आपका ग्रीन ग्रास होगा, क्या होगा, ग्रीन ग्रास। इसको सबसे पहले कौन खाएगा, इसको सबसे पहले खाएगा ग्रास होपर्स, ग्रास होपर्स जिसको आप बोल सकते हो, या इंसेक्ट्स वगैरह जो भी होते हैं, जितने भी कीड़े वगैरह होते हैं, ये इसको खाते हैं। तो ये सबसे पहले इसने स्टार्ट किया। ये कौन है? ये हर्बीवोर्स है। ये कौन सा? ये हर्बीवोर्स है। फिर इसको कौन खाएगा? इसको खाएगा आपका लिजार्ड्स वगैरह हो गए, ठीक है, लिजार्ड्स वगैरह हो गए, या रैट वगैरह हो गया, रैट कुछ भी बोल सकते हो आप, कुछ भी बोल सकते हो, लिजार्ड्स। देन इसको कौन खाएगा? इसको खाएगा आपका स्नेक। और मैंने पहले ही बता दिया कि इसमें इसको सीरीज में, इसको सीरीज में रिप्रेजेंट किया जाता है। फिर स्नेक को कौन खाएगा? इसको खाएगा पीकॉक। इसको कौन खाएगा? पीकॉक। तो ये आपका बन गया, कौन सी फूड चेन है ये? फूड चेन ये आपकी ग्रेजिंग फूड चेन है। ये कौन सी फूड चेन है? ग्रेजिंग। तो एग्जाम में क्वेश्चन आपको फूड चेन बनाने को पूछेगा थोड़ी, वो आपको, वो आपको पूछेगा कि ये कौन सा फूड चेन होता है जिसको आप कहाँ से स्टार्ट करते हो? हर्बीवोरस से। कहाँ से स्टार्ट करते हो? जो हर्बीवोर से स्टार्ट होती है। तो आंसर होगा ग्रेजिंग। या बोलेगा वो कौन सी फूड चेन है जो ग्रीन प्लांट से स्टार्ट होती है, जो ग्रीन प्लांट से अपना प्लांट से स्टार्ट करता है पहले, तो वो कौन होता है? वो, वो कौन सी होती है? वो ग्रेजिंग फूड चेन होती है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है, जैसे आप बोल सकते हो ग्रीन प्लांट्स, क्योंकि स्टार्ट तो बेसिकली ग्रीन प्लांट्स से प्लांट्स को ही खाएंगे। ग्रीन प्लांट्स को कौन खाएगा? मान लीजिए आपके रैबिट ने खाया, रैबिट को किसने खाया? वॉल्फ ने खाया। इसको किसने खाया? इसको लायन ने खाया। तो ये बन गया आपका कौन सा? ग्रेजिंग फूड चेन। तो ग्रेजिंग फूड चेन की बहुत सारी एग्जाम्पल होती हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि स्टार्ट कौन करता है, कहाँ से होती है? ग्रीन प्लांट से, या इसको हर्बीवोर स्टार्ट करता है। तो ये इसका आंसर होगा ग्रेजिंग वाले का। अगर मैं वहीं पे बात करूं आपके डेट्रीटस, डेट्रीटस का, तो चलिए मैं इसको पीछे ले चलता हूँ एक बार स्लाइड पे। चलिए इसकी एग्जांपल लेते हैं। मैंने बोला ये कहाँ से स्टार्ट करते हैं, इसको ये भी बोला जाता है, इसको एक और वर्ड दिया जाता है, मैंने आपको पढ़ाया भी था इकोसिस्टम में, डेड ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होने वाला, इसको बोला जाता है सेप्रोट्रॉपिक। ट्रॉपिक मतलब न्यूट्रिशन, सेप्रो मतलब डेड, डेड ऑर्गेनिज्म बताया था ना मैंने। तो इससे स्टार्ट होने वाले, तो इसको ऐसे ही बोला जाता है सेप्रोट्रॉपिक फूड चेन। तो ये मैंने बोला कहाँ से स्टार्ट होते हैं, ये आपके स्टार्ट होते हैं डेड से, ठीक है, कैसे? डेड ऑर्गेनिज्म से। तो जैसे सबसे पहले आप इसकी एग्जांपल में लिख सकते हो, जैसे आपने क्या किया, जैसे कूड़ा वगैरह था, कूड़ा वगैरह होता है ना, कचरा वगैरह, उससे उसको खाया किसने? उसको खाया अर्थवॉर्म में, अर्थवॉर्म, ठीक है, कैचुआ इसको बोलते हो। इसको किसने खाया? इसको खाया चिकन ने, जो चूजा होता है आपका। इसको किसने खाया? इसको खाया कैट ने। कैट को किसने खाया? वोल्फ ने। इसको किसने खाया? लायन में।
तो ये कौन सी फूड चेन है आपकी? तो मैं बोलूँगा ये डेट्रिटस फूड चेन है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से हो रहा है? डेड से हो रहा है ना, डेड से। जो आपका कचरा होता है उसमें जान थोड़ी होती है, वो डेड होता है। इसको फिर किसने खाया? अर्थवॉर्म ने, फिर चिकन ने, फिर कैट ने, फिर वॉल्फ ने, फिर लाइन में। तो ये आपकी कौन सी बन गई? ये बन गई डेट्रिटस। चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। जैसे आप बोल सकते हो आपका मान लीजिए ड्राई लीव्स हैं, सूखे पत्ते हैं, इसको खाया इंसेक्ट्स ने, फिर इसको खाया फ्रॉग ने, इसको खाया स्नेक ने, देन इसको खा गया ईगल्स या पीकॉक को भी बोल सकते हो, ईगल्स ने। तो ये कौन सी फूड चेन है? ये आपकी डेट्रिटस फूड चेन है। तो बेसिकली बस यही याद रखना है कि डेट्रिटस कहाँ से स्टार्ट होती हैं और ग्रेजिंग फूड चेन कहाँ से स्टार्ट होती हैं। तो बस इतनी समझ है, क्वेश्चन पेपर में आंसर आपको मिल जाएगा, क्वेश्चन पेपर में आंसर मिल जाएगा। तो इसको बोला जाएगा इसकी प्राइमरी प्राइमरी स्टेज है, प्राइमरी, ठीक है। ये कौन सी है? ये क्या है? ये हर्बीवोरस है। पूछेगा इंसेक्ट किस में आता है तो आपका आंसर होगा हर्बीवोर्स। बोलेगा फ्रॉग किस में आता है तो याद करो फ्रॉग किसको खाता है? हर्बीवोर्स को, ये कार्निवोर्स हो गया, और इसको प्राइमरी कार्निवोर्स भी बोला जा सकता है। स्नेक किस में आता है? ये सेकेंडरी कार्निवोर्स भी आ सकता है, सेकेंडरी कार्निवोर्स में भी आता है, ठीक है। बाकी जो हमारा फूड वेब होगा उसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको क्लास अच्छी लगी होगी और अगली क्लास में हम इसको ख़त्म करेंगे, ये यूनिट हमारा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली इसमें एग्जाम में क्वेश्चन यही पूछे जाते हैं, ये स्टार्ट कहाँ से होता है, कौन कौन सा फूड चेन होता है, फूड चेन किसको बोला जाता है, वो मैंने आपको सब कुछ बता दिया, उसके क्या क्या फीचर्स होते हैं, जो उसके करेक्टरिस्टिक्स वो भी मैंने आपको बता दिए। चलिए अगली क्लास में मिलते हैं, ध्यान रखिए अपना, अगली क्लास में इसको पढ़ के आइएगा, देन हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। पहले मैं इसके थोड़ी सी रिवीजन करवा के आपको इससे क्वेश्चन पूछूंगा, देन क्लास को स्टार्ट करेंगे। सो ध्यान रखिए अपना, bye bye, take care, God bless you.